इजिप्तानी गाजाचा सीमे वर्चा रफा शहर पुन्हा चर्चेता है। इजिप्तानी गाजा पुन्हा चर्चेता है। इजिप्तानी गाजा पुन्हा चर्चेता है। पणिया नाका बंदी मुले हमा सानी इजराइल मदला संगर्श पेट्टो तेवा गाजा मदन बाहर पड़न कठिन बनता। इजिप्तानी गाजा मदे सुधा एरेज बॉर्डर क्रोसिंगे पंटे इजराइल चा नियंत्रणाते। काही परदेशी नागरीक मानवाधी कारकार्य करते कि वह वेस्ट बैंक से मोचके रहिवासी तिथुनाधी गाजा मदे येजा करू शकाएचे। पण मोचके अपवात वगल्टा एरेज मन गाजा चा रही वाशानना अजिबात बाहर पड़तायत नहीं। इजराइल हमा संघर्ष पेटल्या पासून हा मार्ग बंदचे। तमले रफा हाँच गाजा बाहर पड़न्याचा एकमेव मार्ग उरलाए पणि आ मार्गा वरती ही इजिप्टच नियंत्रडे। रफा क्रौसिंग ओलांडूँन गाजा बाहर पड़ायचा तर स्थानिक पैलेस्टीनी आधिकारयां कडे दोन ते चाराठावडे अधी नोंदणी करावी लागते। पैलेस्टीनी अधिकारेंची पर्वांगी मिलाली तरी ही इजिप्टचे अधिकारी पर्वांगी नाकारू शकतात और तैसाथी कुठलक कारण ही दिल जात नहीं। संयुक्त रष्टण चा अकडवारी नुसार ओगस्ट दो नजार तेवीस मधे इजिप्ट न एकोणी सजार साशे आठ जणान ना गाजा बाहेर जाओ दिल लो होता। तर तीन्शे चाओदा जणान ना प्रवेश नाकारला। दोन महिने अताच ही परिस्थिती बदलली। साथ ओक्टोबर दोनजार तेवीस रोजी हमासन इस्राइल वर हल्लाकेला अणी युद्धाला तोन फुटला। मग 9 ओक्टोबर पासुन इस्राइलन गाजाची पूर्ण नाका बंदी केली। कही दिवसांत तच रफा क्रोसिंग ही बंद करना तला। या मगे कही कारणेत रफा मारगे गाजातल्य शरणार्थिन चा लोंधा इजिप्ट मदे यहील आणी त्या सोबतच इसलामिक कट्टर ता वादी आपले देशात येतील आशी भीती इजिप्ट लवाटते। लोक गाजा सोडुन गेले तर पैलेस्टाइन साथी चा चलवडी चा नुकसान होईला सा इशारा इजिप्ट चे राश्ट्राद्यक्ष अलसी सी यानी 12 ओक्टोबर ला दिला होता। पड़े क्रोसिंग बंदज हल्यान गाजा मदले सामान्य लोक मत्र कात्रीत सापडलेत। अमेरिके चे राश्ट्राद्यक्ष जो बाइडन यानी इस्राइली पंतप्रधान बेन्यमिन नेतने हुनना सल्ला दिला है कि नागरिगांचा सुरक्ष ची गवाही असले शिवाय रफा मधे कारवाई करूनका। यूरोपियन यूनियन और अन्या अंतर्राश्ट्रिय संस्थान नीही या विशेई कालजी व्यक्त के लिए। मग इस्राइल रफावर बॉम भल्ले का वाड़ हुते काण इस्राइल चा मते हमास विरोधात टोटल विक्ट्री मजे पूर्ण विजय मिलवने साथी रफावरती हल्ला करण ही लशकरी गरजे। नेतने उन्चा कार्यालेन जारी केलेल्या पत्रका अनुसार हमास चार बटालियंस रफामदेत आणि हमास ला उद्वस्थ केले शिवाय या युद्धाचा उद्देश पूर्ण हो उशकत नही। रफामदे कारवाई करता ना तिथल्या सामान्य नागरी कानना सुरक्षित पैसेज पुरवला जाईल अस इजराईल नमटले पन मनजेह नागरी कुठे जातील हे मात्रस पश्ट नही। त्या तज रफामदल्या सगले अनना इजिप्ट मारके बाहर काडता ये नार नहीं अस गाजा मदे काम करना र्या मानवाधी कार संगटनानी संगितले। रफा विशेई आड़ी इजराईल हमास युद्धा विशेई सगले अपडेट्स आने विशलेशन तुम्ही बीबीसी न्यूज मराठी चा वेबसाइट वरही वाजुशकता।